Welcome to Talking Point Reviews and more with Bollywood Spy यानी कि RJ Divya Solgama. चलिए बात करते हैं Aditya Roy Kapur and Mrunal Thakur star of film Gumraah के बारे में। अगर हम क्राइम बेस्ड सस्पेंस मिस्ट्री वाली you know फिल्मों की बात करेंगे तो हमने इस जॉनरा में तरह तरह की फिल्में देखी, खास तौर पे पिछले कुछ डेकेड्स में। अब इनमें से कुछ या तो ओरिजिनल फिल्में होती थी या फिर कुछ इंटरनेशनल फिल्मों से इंस्पायर्ड या फिर आजकल के हालात में बनी साउथ की फिल्मों की रीमेक्स। अगर हम साउथ की फिल्मों की रीमेक्स की बात करेंगे तो well Drishyam has been a big and great example and one of the highest earning film also in this genre. Gumraah भी एक ऐसी साउथ की फिल्म की रीमेक है, तो चलिए जानते हैं कि क्या इस फिल्म में हमें अच्छा और एंगेजिंग सस्पेंस एंड साथ ही थ्रिल्स देखने मिलेंगे या फिर ये भी उन फिल्मों में से एक होगी जिसमें you know novelty उसके ओरिजिनल लैंग्वेज में तो होती है लेकिन यहाँ पर आते आते डाइल्यूट हो जाती है। gumraah फिल्म की कहानी है पुलिस इंस्पेक्टर शिवानी माथुर यानी कि Mrunal Thakur की, जो कि एक मर्डर को इन्वेस्टिगेट कर रही है और उसे जो सबूत मिलते हैं उसके बेसिस पे वो अर्जुन सहगल यानी कि आदित्य रॉय कपूर को गिरफ्तार करती है और उससे पूछताछ करना शुरू करती है कि तभी दूसरे पुलिस वाले उसी शक्ल के एक और इंसान रोनी यानी कि आदित्य रॉय कपूर को पकड़ कर लेकर आते हैं। शिवानी और उनके सुपीरियर ऑफिसर यानी कि एसीपी धीरेन यादव यानी कि रोनित रॉय पड़ जाते हैं मुश्किल में, कौन है असली कातिल। बस उसके बाद जो होता है वही तो फिल्म की आगे की कहानी है। अब कहानी की बात करेंगे तो ये फिल्म साउथ की एक सुपर हिट फिल्म थड़म की ऑफिशियल रीमेक है और यहाँ पर मेकर्स ने जो नैरेटिव है थोड़ा सा डिफरेंट रखा है और बस उससे ज्यादा कुछ और चेंजेस नहीं किए। फिल्म की शुरुआत तो बढ़िया तरीके से होती है with Mrunal investigation and then to Aditya at same police station वाले situation and then Aditya and Vedika Pinto के entire love story leading to Aditya's conning वाला ट्रैक, ये सब ट्रैक्स बढ़िया है और फर्स्ट हाफ को बांधे रखता है, बट उसी में आदित्य और उसके एक फ्रेंड वाला जो ट्रैक है उसे काफी खींचा गया है और pace in first half keeps dipping down at lots of places, जिसके बनते फिल्म की ग्रिप है ना थोड़ी थोड़ी छूट जाती है। Luckily second half is bit better than the first half with the entire backstory of Aditya, then indirect competition between Ronit Roy and Mrunal Thakur leading to the finale tracks. ये सब ट्रैक्स बढ़िया है और फिल्म को मजेदार बनाए रखते हैं। फिल्म का सस्पेंस अच्छा है and works in the favour of the film. बस थोड़ा सा बीच बीच में कहीं पे फिल्म थोड़ी सी खींच जाती है, अगर वहां पे अगर ट्रिमिंग बराबर होती या एडिटिंग ठीक ठाक होती तो फिल्म और भी अच्छी बनती। डायलॉग्स ठीक है, नथिंग ग्रेट, वहीं पे cinematography is good and crisp. अब अगर हम म्यूजिक की बात करेंगे तो एक आध सॉन्ग तो काफी एब्रप्टली प्लेस किए गए फिल्म में। हाँ, घर नहीं जाना इज अ गुड सॉन्ग, उसके अलावा कुछ खास नहीं है। Of course background score is decent. अब अगर हम डायरेक्शन की बात करेंगे तो डायरेक्टर ने ओरिजिनल साउथ की फिल्म को अच्छे तरीके से अडेप्ट किया है और ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं किए है, इसके बनते उसके सोल को इंटैक्ट रखा है और यही फिल्म के लिए पॉजिटिव एंड साथ ही नेगेटिव पॉइंट्स दोनों है। पॉजिटिव इसलिए एज जिन्होंने ओरिजिनल फिल्म नहीं देखी है उनके लिए thanks to the second half of the film ये फिल्म काफी मजेदार बन जाती है in the second half, but जिन्होंने देखी है वेल उनके लिए there is hardly anything left in this film.
फिल्म का पेस थोड़ा बेटर हो सकता था, स्पेशली इन फिल्म के फर्स्ट हाफ में, जहां पर स्क्रीन प्ले भी थोड़ा सा लो है। और परफॉर्मेंसेस की बात करेंगे तो Aditya Roy Kapur easily pulls off both the characters and keeps you engaged in the film. वहीं Mrunal Thakur job was tasking and she does that with total grace. Ronit Roy का रोल ज्यादा बड़ा तो नहीं है बट इंपॉर्टेंट है और साथ ही मजेदार भी। वहीं Vedika Pinto looks cute and adds a soul in the first half of the film. So on overall basis पे Gumraah is like a nail biting match, जहां पर हर सीन में आपका गेस जो होता है वो चेंज होते रहता है based on the situation and the twist in the film. मतलब एक बॉल इधर, एक बॉल इधर, एक बॉल इधर, एक बॉल इधर। ये फिल्म और भी बेटर बन सकती थी, पेस भी बेटर हो सकता था, जिसके बनते मैं इस फिल्म को 3 टू मैक्सिमम 3.5 स्टार की रेटिंग दूंगा। So all you Aditya Roy Kapur, Mrunal Thakur के fans do watch this film और देखकर हमें बताइए कैसी लगी ये फिल्म। मिलते हैं जल्द एक और फिल्म के review के साथ, only on Talking Point Reviews and More with your Bollywood spy यानी कि RJ Divya Solgama.